अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। I am Mohammad Javed Hashmi. मैं आप लोगों को Educators Preparation के एट्थ लेक्चर में खुश आमदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमने five grade five grade six का जो मैथ है उसको हमने रीड कर लिया था अच्छे से। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सेवन्थ क्लास का मैथमेटिक्स। इसमें सबसे पहले सेट्स की बात आ जाती है। सेट्स हमने ग्रेड सिक्स में भी पढ़े हैं, तो सेट्स का आपको अच्छे से नॉलेज होगा। उसके बाद सेट की डिस्क्रिप्टिव फॉर्म के बारे में बताया गया है, फिर सेट की टेबुलर फॉर्म के बारे में बताया गया है और फिर सेट की बिल्डर फॉर्म के बारे में बताया गया है। तो सिक्स ग्रेड में हमने सेट के टू टाइप जो होती है उनके बारे में डिस्कस कर लिया था। अब जो थर्ड टाइप है सेट बिल्डर फॉर्म, इसको कैसे लिखा जाता है। मान लीजिए कि हमारे पास एक सेट ए है जो कि डिफाइन इस तरह से किया गया है कि उस वो एक सेट पर मुश्तमिल है, जबकि वो जो एक्स है, सॉरी इसको ये थोड़ा यहाँ से लिखा नहीं हुआ उसने, असल में ये जो एक्स आना ये स्मॉल आना, उसने कैपिटल लिखा हुआ है। तो इसको डिस्क्राइब करने के लिए हम कैसे करते हैं कि एक हमारे पास क्या कहते हैं, एक सेट है जो कि कंटेन कौन से एलिमेंट्स पर है, एक्स पर, जबकि ये जो एक्स एलिमेंट्स हैं ये ओड नंबर्स हैं जो कि लेस देन ट्वेंटी हैं। तो सेट बिल्डर फॉर्म में हम सेट को इस तरह से डिफाइन करते हैं, उसकी स्पेसिफिकेशन बताकर और उसका बिलोंगिंग बता करके वो कौन से सेट से बिलोंग कर रहा है। जैसे कि ये कहते हैं कि बी एक सेट है जिसमें जो एलिमेंट्स हैं उनको एक्स का नेम दिया गया, जबकि जो एक्स है वो वावल ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स हैं। इस तरह से हम इसको, इसी तरह अब ये जो हमारे पास सेट लेफ्ट साइड पर टेबुलर फॉर्म में लिखा गया, इसी को उन्होंने क्या किया है कि सेट बिल्डर फॉर्म में लिख दिया है। अब आप इसको कर सकते हैं और यूनियन आप जानते हैं, union of two sets, intersection of two sets, difference of two sets, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और डिसजॉइंट सेट्स वो होते हैं अगर उनका इंटरसेक्शन लिया जाए तो वो क्या कहते हैं कि एम्प्टी सेट आना चाहिए।
और उसके बाद ओवरलैपिंग सेट्स के अगर दो हमारे पास सेट्स हों, ये देखें, एक ए सेट है, एक बी सेट है, अगर इनमें एक भी एलिमेंट कॉमन आ जाए तो इनको ओवरलैपिंग सेट्स कहते हैं। अगर इनमें एक भी एलिमेंट कॉमन नहीं तो फिर इनको डिसजॉइंट सेट्स कहेंगे। और यूनिवर्सल सेट, अगर हमारे पास कुछ नंबर्स मौजूद हैं जिनको हमने सेट्स में इनक्लोज किए और सेट बनाए हुए हैं, और वो सारे के सारे नंबर एक ऐसा सेट है उसमें मौजूद हैं, तो उस अंडर डिस्कशन सेट को हम क्या कहेंगे, यूनिवर्सल सेट कहेंगे। ये है, और इसको आप पहले से जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये है, फिर कॉम्प्लीमेंट का भी आपको पता है कि कॉम्प्लीमेंट क्या होता है किसी सेट का, कि किसी यूनिवर्सल सेट में से उस सेट को निकाल लें तो जो बाकी एलिमेंट्स आते हैं उसका जो सेट बनेगा वो एक यून वो क्या कहते हैं कॉम्प्लीमेंट होगा उसी सेट का, जैसे यहाँ पर बताया हुआ है। फिर आप लोगों ने क्या करने हैं कि ये एक्सरसाइज कर लेनी है, इतनी मुश्किल नहीं है। फिर बात आती है रैशनल नंबर की। रैशनल नंबर क्या होते हैं? Rational number P over Q form के होते हैं, जबकि पी और क्यू दोनों इंटीजर्स होते हैं और क्यू बराबर नहीं होना चाहिए जीरो के। दैट इज कि ये डिफाइंड नंबर होने चाहिए, अनडिफाइंड नहीं होने चाहिए। तो ये एग्जांपल्स कुछ दी गई हैं रैशनल नंबर्स की, और इसमें कुछ क्या कहते हैं कि ऑपरेशन हैं, प्लस के ऑपरेशन है, माइनस का ऑपरेशन है, उसके बाद क्या कहते हैं कि डिवीजन का है, और क्या कहते हैं कि मल्टीप्लिकेशन के ऑपरेशन हैं। ये आप इनको अच्छी तरह करना जानते हैं और आप करेंगे भी ये। उसके बाद डेसिमल्स की बात हो रही है कि डेसिमल क्या होता है, वो हमने पहले भी डिस्कस किया था। अब बात आती है कि डेसिमल एक्चुअल होता है क्या है, कि डेसिमल वो होता है कि अगर हमारे पास कोई नंबर के दरमियान कोई हमारे पास टर्म है, उसके नंबर के दरमियान अगर एक डेसिमल पॉइंट आ जाए तो उसको कहते हैं कि फिर वो जो टर्म होगी उसको हम कहते हैं डेसिमल नंबर। तो ये हमारे पास एक नंबर मौजूद था, उसके कुछ डिजिट्स के दरमियान क्या कहते हैं कि डेसिमल आ गया। ये देखें यहाँ पर डेसिमल आ गया, तो इसको कहेंगे डेसिमल नंबर कहेंगे। अब वो नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल क्या होते हैं, वो के जिनका जो कोशेंट होता है, जब कोशेंट निकालें तो उसके जो डेसिमल होते हैं, डेसिमल के बाद जो डिजिट्स होते हैं वो क्या कहते हैं कि नॉन टर्मिनेट होते हैं। मतलब ये है कि वो टर्मिनेट नहीं होते, जैसे कि ये है। और रिपीटिंग रैशनल क्या होता है कि अगर जैसे कि हम अगर यहाँ पर देखें तो इसके जो डेसिमल के बाद जो डिजिट है वो रिपीट हो रहा है फाइव फाइव फाइव, लेकिन इसका रिपीट नहीं हो रहा। अब इसका भी रिपीट हो रहा है, तो ऐसे रैशनल नंबर को हम रिपीटिंग रैशनल नंबर कहते हैं, या फिर इसको रिकरिंग भी कहते हैं।
उसके बाद नॉन रिपीटिंग इरेशनल नंबर क्या होता है कि ये जो क्या कहते हैं, ये वाला नॉन रिपीटिंग रैशनल नंबर था, ये देखें ये वाला है, और इसको आपने खुद ही सोल्व करना है, मच डिफिकल्ट नहीं है। और उसके बाद चैप्टर नंबर थ्री पर आते हैं, इसमें डेसिमल की, सॉरी ये वही है। और उसके बाद चैप्टर नंबर फोर पर आते हैं कि एक्सपोनेंट्स क्या होते हैं, कि अगर हमारे पास कोई भी टर्म है उसकी पावर में जो नंबर आता है उसको एक्सपोनेंट्स कहते हैं। इसको आप सोल्व करना जानते हैं अच्छी तरह से। बाकी यहाँ पर कुछ रूल बताए गए हैं, एक्सपोनेंट्स के रूल क्या हैं कि अगर हमारे पास टू टर्म्स हो जिनकी बेस तो एक जैसी हो लेकिन उनके एक्सपोनेंट अलग हों, तो फिर क्या कहते हैं कि उसी बेस को एक बार लिखकर उसके जो एक्सपोनेंट है उनको प्लस कर दिया जाता है। उसी तरह अगर हमारे पास एक्सपोनेंट सेम हो लेकिन टर्म जो उसकी उस टर्म की जो क्या कहते हैं बेसिस है वो मुख्तलिफ हो, उन जैसे अगर वो मल्टीप्लाई हो रहे हैं उनको मल्टीप्लाई करके उनकी एक ही पावर कर दी जाती है। और इसी तरह डिवीजन की बात हो रही है कि अगर बेस एक जैसी हो तो हम क्या कहते हैं कि अगर हम जो डिनोमिनेटर की एक्सपोनेंट अगर आ, हम क्या कहते हैं कि न्यूमरेटर की तरफ लेके जाना चाहें तो हम ऊपर वाले पावर में से नीचे वाले की पावर माइनस कर देते हैं। इसी तरह अगर न्यूमरेटर में जो टर्म पड़ी है उसकी पावर अगर नीचे लेके आया जाएंगे तो फिर वो थ्री में से माइनस हो जाती, जिस तरह मर्जी कर ले हम कर सकते हैं इसको। तो उसके बाद ये कहते हैं कि अगर कोई भी नंबर हमारे पास मौजूद हो दुनिया जहान का ज़ीरो के अलावा, उसकी अगर हम ज़ीरो पावर ले लें तो हमेशा क्या होगा, इक्वल टू वन होगा। ये आप लोगों ने बाकी जो क्या कहते हैं कि ये वाली चीज़ें आप लोगों ने खुद करनी है। और उसके बाद स्क्वायर रूट की बात हो रही है, square root of positive number की बात हो रही है। स्क्वायर रूट को आप जानते हैं, लिहाजा आप ये खुद करेंगे। फिर परफेक्ट स्क्वायर की बात हो रही है कि हर वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर कहलाता है कि अगर वो किसी होल नंबर के स्क्वायर के इक्वल हो। ये आप लोगों ने क्वेश्चन खुद करने हैं। इसमें मेन जो चीज़ें प्राइम फैक्टराइजेशन है वो आप लोग जानते होंगे उसको, नहीं तो यहाँ से पढ़ लीजिए, बहुत अच्छे से सोल्व किया गया है। अब डायरेक्ट एंड इनवर्स वेरिएशन की बात हो रही है। सबसे पहले यहाँ पर बात होगी रेशो की, वो हम जानते हैं रेशो के बारे में अच्छी तरह से, और फिर प्रोपोर्शन के बारे में भी हमने जाना था, लेकिन आज बात हम थोड़ी सी और करेंगे कि कंटिन्यूड रेशो क्या होती है। कंटिन्यूड रेशो वो होती है कि देखें कि पहले पहले हमें रेशो दी गई थी आमिर और इमरान के बीच कि उनकी जो क्या कहते हैं कि ratio of Aamir and Imran are, इनकी एजेस में जो रेशो है वो थी फाइव और सेवन की ये वाली। तो उसके बाद इमरान और अली का मुकाबला चल पड़ा तो उनकी एजेस में क्या है रेशो, उनकी थ्री टू है। तो इसको कहते हैं कंटिन्यूड रेशो। जब तीन या तीन से ज़्यादा क्या कहते हैं कि थिंग्स के बारे में रेशो मालूम करनी हो उनकी रेशो, तो वो फिर इसको क्या कहते हैं कि कंटिन्यूड रेशो कहते हैं। इसको सोल्व करने का तरीका क्या है आपको मैं बताता हूँ। आपने सबसे पहले इनको मल्टीप्लाई करना है, वो आपने लिख लिया इधर, फिर फिर इनको मल्टीप्लाई करना है, वो आपने इधर लिख लेना है, और फिर इनके जो आए जब आप उनके दरमियान में रेशो लगा देने, इसको कंटिन्यूड रेशो कहेंगे। उसके बाद प्रोपोर्शन को तो आप अच्छी तरह से जानते हैं और प्रोपोर्शन को आप सोल्व करना भी जानते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है प्रोपोर्शन पर हैं, इनवर्स प्रोपोर्शन होगा और डायरेक्ट प्रोपोर्शन होगा, और ये क्वेश्चन सारे जो हैं बहुत आसान हैं, आप लोगों ने खुद करने हैं। उसके बाद आ जाती है फाइनेंशियल अरिथमेटिक। इसमें टैक्स की बात होगी। टैक्स की कि टैक्स क्या होता है। टैक्स वो होता है कि जो गवर्नमेंट सिटीजन से क्या करती है कि कलेक्ट करती है ताकि वो कंट्री को चला सके। तो वो एक होता है प्रॉपर्टी टैक्स, दूसरा होता है जनरल सेल्स टैक्स। प्रॉपर्टी क्या होता है, अगर आपके पास कोई जायदाद है, प्रॉपर्टी है, तो उस पर क्या होता है कि उस पर टैक्स इम्पोज होता है। तो जो टैक्स होता है, तो अगर तो आपके पास इमूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी है और वो रिकॉर्डेड है, उसका आपने रिकॉर्ड जमा करवाया हुआ है, उस पर सिक्स परसेंट क्या कहते हैं कि टोटल वैल्यू पर टैक्स लगेगा एनुअली। और उसी तरह अगर आपके पास इमूवेबल ऐसी प्रॉपर्टी है कि जिस जो नॉट नॉट रिकॉर्डेड है, तो उसका क्या होगा कि पचास पर स्क्वायर यहाँ पर आतना था फुट लगेगा, ठीक है। और उसी तरह residential flats are also charged eight percent और rupees six per square feet for both recorded and non recorded दोनों के लिए है। If the minimum area is eighteen hundred square feet इतना हो तो तब टैक्स लगना शुरू हो जाता है। तो क्या है कि ये आप लोगों ने मेन टर्म्स है, इनको आपने क्या करना है, याद कर लेना है। तो जनरल सेल्स टैक्स की बात हो रही है कि जनरल सेल्स टैक्स क्या होता है कि अगर कोई भी इंडस्ट्री अगर कोई वो चीज़ कुछ कोई भी अगर वो प्रोडक्ट्स क्या कहते हैं कि वो प्रोड्यूस करती है तो उस पर ना गवर्नमेंट टैक्स जो लगाती है वो जो कंज्यूमर यूज़ करने वाला होता है उसी को वो पे करना होता है। जब वो चीज़ सेल होती है तो तब उस पर टैक्स टैक्स जो होता है वो तब पे की पे किया जाता है। तो ये उसके बाद प्रॉफिट की बात आ रही है कि प्रॉफिट क्या है कि अगर हमें अगर हम कोई चीज़ परचेज करते हैं और फिर क्या है कि उसको फिर सेल करते हैं, अगर हमें आ जाता है प्रॉफिट तो उसका जो फार्मूला होगा प्रॉफिट का, तो उसका सेल प्राइस में से हम कास्ट प्राइस निकाल देंगे। और परसेंट जो परसेंट प्रॉफिट है ये यही है कि प्रॉफिट ओवर कास्ट प्राइस, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। इसी तरह अगर लॉस आ जाए तो उसका फार्मूला जो होगा ये वाला, ये उलट जाएगा, कॉस्ट प्राइस में से सेल प्राइस निकालेंगे और फिर परसेंट लॉस का होगा कि ऊपर यहाँ पर लॉस आ जाएगा। और फिर मार्कअप की बात हो रही है, markup is an amount added to a cost price to calculate the selling price. कि अगर हमने कोई चीज़ परचेज की है तो हमने मुनाफा उसमें जो डालना है उसमें क्या करेंगे, उसको प्लस कर देंगे कि हमने इतने की बेचनी है, अपना मार्जिन रख के बेचनी है, तो टोटल सेलिंग प्राइस प्राइस फिर हो जाएगी। और मार्कअप जो का जो फार्मूला है वो कुछ इस तरह का है, P R T over hundred. अब वो आर फॉर रेट होता है कि किस रेट से हमने कितने परसेंटेज के लिहाज से हमने मार्कअप लगाना है। और फिर पी क्या होती है, प्राइस होती है कि जिस प्राइस पर हमने वो परचेज की है। और फिर उसके बाद क्या है कि उसका जो टी टाइम पीरियड होता है, साल के लिहाज से होता है कि कितने टाइम पीरियड के लिए हमने ये चीज़ क्या है कि बेचनी है। तो ये क्या है कि फिर ज़कात की बात आ जाती है कि ज़कात जो होती है अगर हमारे पास कोई सेविंग है तो उस पर टू पॉइंट फाइव परसेंट लगेगा, एनुअली लगता है। और इसकी इस्लाम के लिहाज से ये है कि सेवन पॉइंट फाइव तोला अगर ये या इसके बराबर आपके पास दौलत है, या फिर फिफ्टी टू तोला सिल्वर या फिर इसके बराबर आपके पास अगर मतलब चांदी की बात हो रही है, इतनी दौलत है, उस पर फिर आपका एनुअली क्या ज़कात आप पर वाजिब हो जाएगी। उशर क्या होता है, अगर आपके पास प्रोडक्ट है कोई चीज़, आप क्या है कि एग्रीकल्चर की बात हो रही है कि अगर आप एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स आपके पास हैं, जैसे कि गंदम हो गई, कपास हो गई, तो क्रॉप्स वगैरह हो गए, फ्रूट हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, उन पर क्या है कि आपको उशर अदा करना पड़ता है। उशर भी टू काइंड्स का होता है। एक होता है कि हमने अगर हमारे पास जो भी उसकी क्या कहते हैं कि मालियत है उसका हमने वन ओवर टेन पार्ट क्या है कि उशर होता है, एक होता है वन ओवर ट्वेंटी। तो ये आप लोगों ने एमसीक्यूज ये खुद करने हैं, इतने मुश्किल नहीं है। और उसके बाद आते हैं हम यूनिट नंबर एट पर। इसमें अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस को अच्छी तरह जानते हैं, पोलिनोमियल का आपको पता है, और ये हमने ग्रेड सिक्स में भी पढ़ रखा है। अब लीनियर इक्वेशन की बात हो रही है तो ये हमने पहले पढ़ा हुआ है, ये भी आप खुद करेंगे। अब इंफॉर्मेशन हैंडलिंग की बात जब आती है तो इसमें डाटा की बात आती है। जो भी हमें मवाद दिया जाएगा वो डाटा कहलाएगा। Ungrouped data, ungrouped data, we know that data are collected in row form. ये देखें यहाँ पर रा आता है, यहाँ पर हमने रा लिखना था, रा उसने नहीं लिखा, यहाँ पर आर ए डब्ल्यू आता है। तो ये कहते हैं कि रा फॉर्म होता है, उसको क्या कहते हैं कि अनग्रुप डाटा कहते हैं। ग्रुप डाटा क्या होता है कि जिसको हम एक रेंज में लिख लें, तरतीब में लिख लें, उसको क्या कहते हैं, वो एक इंफॉर्मेशन हमें देगा, उसको कहेंगे ग्रुप्ड डाटा। और उसके बाद है कि फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है। अब वो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ये है कि number of value that occur in a group of a data is called the frequency. ये देखें कि अब हमारे पास ये ग्रुप है ना ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक, तो इसमें इसको क्या करेंगे कि हम फाइनल में से इनिशियल निकाल देंगे तो जो नंबर आएगा वो कहे, उसको कहेंगे इसकी क्या कहते हैं फ्रीक्वेंसी। अपर क्लास लिमिट क्या है कि अगर हमारे पास एक क्या कहते हैं कि क्लास इंटरवल हो तो उसकी जो सबसे क्या कहते हैं कि सबसे बड़ी वैल्यू होती है उसको कहते हैं अपर क्लास लिमिट, और अगर उसकी जो सबसे कम वैल्यू होती है स्मॉलेस्ट होती है उसको कहते हैं लोअर क्लास लिमिट। अब साइज ऑफ Size of the class interval क्या होता है कि जो हमें इतना सारा डाटा दिया गया है उसकी जो <clears throat> लार्जेस्ट वैल्यू होती है उसमें से अगर स्मॉलेस्ट वैल्यू निकाल दें और जितनी वो टोटल नंबर ऑफ क्लासेस होंगी उस पर उसको अगर हम डिवाइड कर दें तो हमें क्लास की इंटरवल मिल जाएगी। और ये यहाँ से हम अच्छी तरह से समझ लेते हैं। आप देखें कि ये हमें डाटा दिया गया है, ठीक है। ये फिंगर्स हैं, आईज हैं, आर्म है, लेग है। इनकी फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी सेवनटीन है, फाइव है, टू है, वन है। अब आप ये देखें यहाँ पर हमने इनको यहाँ पर लिख लेना टेबल में। अब टोटल फ्रीक्वेंसी नीचे ट्वेंटी फाइव हो रही है। परसेंटेज जब हमने निकालनी है जब, तो ये जो सेवनटीन को ट्वेंटी फाइव पर डिवाइड करके उसको सौ परसेंट से मल्टीप्लाई किया जाएगा। इसी तरह ये टोटल इनकी परसेंटेज निकल आएगी। इनको जब प्लस किया तो वो हंड्रेड बनी है। और वो पाई ग्राफ की बात कर रहे हैं तो इसमें हमने एंगल निकालना है। तो ये seventy five seventeen over twenty five को हम थ्री सिक्सटी डिग्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरह सबको इससे मल्टीप्लाई करते जाएंगे, हमें उसका एंगल मिलता जाएगा। जब उनको प्लस करेंगे तो वो थ्री सिक्सटी बनेगा। ये यहाँ पर थ्री सिक्सटी आना है, तो यहाँ फिगर में भी दिखाया गया है। बाकी आप लोगों ने ये जो एम सी क्यूज़ हैं ये आप लोगों ने खुद करने हैं। के बाद फंडामेंटल ज्योमेट्री की बात हो रही है। हमने एडजेसेंट एंगल भी पढ़े थे और हमने कम्प्लीमेंट्री एंगल्स भी पढ़े थे। उसके बाद हमने सप्लीमेंट्री एंगल्स ये भी पढ़े थे। अब आते हैं कॉन्ग्रुएंट फिगर्स के फिगर जो होती है उनका अगर साइज एक हो, शेप एक हो, तो वो क्या कहलाती हैं? वो कॉन्ग्रुएंट फिगर्स फिगर्स कहलाती है। और कॉन्ग्रुएंट के लिए जो हम सिंबल यूज करते हैं वो ये वाला यूज करते हैं। और उसके बाद ये है सर्कल। सर्कल को आपको पता है इसका एक फिक्स्ड पॉइंट सेंट्रल पॉइंट होता है। और क्या कहते हैं कि इस जो इससे जो फिक्स डिस्टेंट पर जितने पॉइंट्स होते हैं उनका लोकस ले लें, उनको मिला लें, तो उसको क्या कहते हैं? सर्कल कहते हैं। रेडियस का भी आपको पता है, डायमीटर के भी आपको पता है। कॉर्ड का क्या होता है कि ऐसी लाइन जो सर्कल के टू पॉइंट्स को टू पॉइंट्स को मिलाए उस लाइन को क्या कहते हैं? कॉर्ड कहते हैं। उसके बाद टेंजेंट की बात हो रही है कि अगर सर, सर्कल या कर्व की एक पॉइंट को छू छू कर एक लाइन गुजरे तो उसको कहते हैं टेंजेंट लाइन। और उसके बाद सेगमेंट ऑफ सर्कल, ये देखें सर्कल हमारे पास है, इसके दरमियान में अगर एक यहाँ पर क्या है कि कॉर्ड लगा दी जाए तो इसको टू सेगमेंट में हमने डिवाइड कर लिया। एक स्मॉल सेगमेंट है और एक क्या है कि एक बिग सेगमेंट है, माइनर और मेजर के लिहाज से इनको हम जानेंगे। और arc of a circle, arc of a circle क्या होती है कि सर्कल जब हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये ये एक आर्क है और एक ये बिग आर्क है, इसको आर्क कहते हैं। तो उसके बाद इसके एमसीक्यूज आप लोगों ने खुद करने हैं। और यहाँ पर होता है एट्थ ग्रेड के मैथमेटिक्स का एंड होता है। इंशाअल्लाह ताला हम नेक्स्ट लेक्चर में, सॉरी सेवन्थ क्लास का ग्रेड यहाँ पर एंड होता है मैथ का, तो इंशाअल्लाह ताला हम नेक्स्ट लेक्चर में ग्रेड एट के मैथ के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आज के लेक्चर से किसी का कोई सवाल है तो वो मुझसे पूछ सकता है। ओके वेल, चलो ठीक है, हम फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।